हेलो एवरीवन, नमस्कार। UPSC 2023 और हिंदी मीडियम में कैसे तैयारी करें और किन इंपॉर्टेंट 10 बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए जब हम हिंदी मीडियम से तैयारी कर रहे हैं, इसी पर ये वीडियो डेडिकेटेड होगा। इस वीडियो में मैं कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपसे डिस्कशन करूंगा पॉइंट्स में। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग मेरी बातों से एग्री ना हो, उन सब का भी स्वागत है और आप सबकी आलोचनाओं के लिए भी मैं बिल्कुल तैयार हूँ। लेकिन मैं ये जो बात बोलूँगा सबसे पहले उसको कंप्लीट सुनना, उसके बाद अपना रिएक्शन देना। इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो, या तो कमेंट सेक्शन में करना या इंस्टाग्राम में, जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा और कमेंट सेक्शन के अंदर भी, वहाँ पर भी आप हमें मेंशन कर सकते हैं। सबसे पहले UPSC 2023 28 मई 2023 को एग्जामिनेशन होगा, लगभग एक साल आप मान के चलें। उससे पहले हम लोग तैयारी में क्या कर सकते हैं, कैसे इंप्रूवमेंट कर सकते हैं और हिंदी मीडियम में कैसे तैयारी कर सकते हैं, उन सब बातों पर मैं डिस्कशन करूंगा। यहाँ पर ये वर्ड इंग्लिश में लिखे हुए हैं, आपको लगेगा कि हिंदी में बात करें लेकिन वर्ड्स इंग्लिश में हैं। देखो, कई बार कंटेंट को तैयार करने में मैं एक एक शब्द को हिंदी में बोलूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। आपको तैयारी करते समय हमेशा याद रखना, जब भी आप हिंदी मीडियम में या आप किसी भी मीडियम में तैयारी कर रहे हो, अपने आप पर डाउट नहीं करना। सबसे पहला पॉइंट, आप अपने आप पर डाउट न करें। दूसरा, अपने आप पर बिलीव करिए। अगर आपका खुद पे विश्वास नहीं होगा, खुद पे आपको डाउट होगा, तो आप कहीं ना कहीं जो एक पॉजिटिव एटमॉस्फेयर के अंदर अपनी प्रिपरेशन को नहीं कर पाएंगे। दूसरा, आपकी लैंग्वेज पर, और यहाँ पर मीडियम लिखा गया है लेकिन इसको करेक्ट करना है, आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट, ठीक है, तो ये लाइन थोड़ा सा करेक्ट कर लेना। आपको अपने आप पर, अपनी लैंग्वेज पर और अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट पर फुल कॉन्फिडेंस के साथ इस प्रिपरेशन में जाना है। ये कॉन्फिडेंस आएगा कहाँ से, है ना, ये सवाल ये है। सब ये कॉन्फिडेंस कम होता है, कंपेयर करने लगते हैं। हिंदी मीडियम का बच्चा बैठा है लाइब्रेरी के अंदर, चार इंग्लिश मीडियम के बच्चे बैठे हैं, कंपेयर करने लगते हैं कि ये इंग्लिश वाले सेलेक्ट होंगे, ये माइंड में सेट कर दिया गया है। कंपेयर न करें अपने आप को किसी के साथ भी। आपका नाम, जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, रीना, मीना, अनिल, सुनील, इस तरीके से नाम हो सकता है। आप जब रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तब पर्टिकुलर आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट होगा। दूसरा, आपका पर्टिकुलर एक रोल नंबर आएगा, एडमिट कार्ड आएगा, आपका ही रिजल्ट आएगा, और फाइनली जब आपको सिलेक्शन होगा तो आपका पर्टिकुलर नाम होगा with your father name, mother name, और आपको सर्विसेज अलॉट करी जाएगी। तो आपका कंपटीशन, आपकी जो लड़ाई है वो खुद के साथ है, किसी के साथ सीखने में दिक्कत नहीं है। कंपेयर मत करिए, आप दुनिया की एक यूनिक चीज़ है। अगर ऐसा ना होता तो फिर चाइना के जो लोग हैं उनको आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल हो जाता। डीएनए लगभग 99.9% तक सिमिलर हो सकता है, लेकिन 0.1% का जो डिफरेंस है, बहुत बड़ा डिफरेंस जो है वो क्रिएट करता है। ठीक, इसके बाद मैंने एक थर्ड वर्ड मेंशन किया है, इंग्लिश लैंग्वेज को लेकर फोबिया। देखो, जब हम हिंदी में तैयारी करते हैं तो हमारे मन में कई सवाल आते हैं कि भाई हिंदी मीडियम वाले सेलेक्ट होते हैं, ऐसा नहीं है। सेलेक्ट हिंदी वाले भी होंगे, आगे से डेफिनेटली होंगे। मुझे नहीं पता कल तक कितने हुए नहीं हुए, क्या उनको स्ट्रेटजी बताई गई। इंग्लिश लैंग्वेज को लेकर फोबिया मत रखिए। अच्छा कंटेंट अगर आपको मिलता है, आप मान लेते हैं कि हिंदी में किसी चीज़ का कंटेंट बहुत अच्छा नहीं है, क्वालिटी कंटेंट नहीं है, तो आप उस कंटेंट को थोड़ा बहुत एफर्ट ज़रूर करिए इंग्लिश में। यानी लैंग्वेज को लेकर ऐसे माइंडसेट नहीं रखना है कि हम तो हिंदी मीडियम से हैं और इंग्लिश से बिल्कुल तैयारी नहीं करेंगे, बिल्कुल देखेंगे नहीं, ऐसा नहीं रखना है। रिलैक्स रहिए और जब भी आपको लगे कि इंग्लिश में कंटेंट अच्छा है तो आप उसको पढ़िए। क्योंकि क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, जैसे आप वेबसाइट ओपन करेंगे, मोस्टली वेबसाइट इंग्लिश में होती है, तो आपको एक बेसिक लैंग्वेज को लेकर सीखना पड़ेगा। नहीं आती तो, तो भी आपको एफर्ट्स करने पड़ेंगे, एफर्ट्स आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी करने पड़ेंगे अगर आपको सक्सेसफुल होना है। जैसे वेबसाइट स्क्रॉल करते हैं। दूसरा, आज ही अगर आप हिंदी मीडियम से तैयारी कर रहे हैं तो आज का आप दैनिक जागरण, दैनिक भास्कर उठा लीजिए और दूसरी तरफ एक पेपर उठा लीजिए इंडियन एक्सप्रेस और द हिंदू, कंपेयर कर लीजिए कंटेंट और क्वालिटी में। तो आपके पास आपको थोड़ा सा हाथ पैर ज़्यादा जिसको बोल सकते हैं मारने पड़ेंगे। और ये मैं जो बातें बता रहा हूँ ये बहुत सॉलिड है और इनका एक प्रॉपर एनालिसिस करके ये चीज़ें बताई जा रही है। इसके बाद आता है रॉन्ग स्ट्रेटजी। आपको प्लानिंग बताई जाती है, जैसे 40 टॉपर आए, अलग अलग स्ट्रेटजी बता दी, मैं बता दूंगा अपनी स्ट्रेटजी। याद रखिए हर एक व्यक्ति अलग है, उसकी तैयारी का तरीका अलग है। हम क्या कर रहे हैं कि किसी व्यक्ति की स्ट्रेटजी आई, उसने बता दिया ये पढ़ो वो पढ़ो फलाना पढ़ो ढिमकाना पढ़ो, क्या आप उसके अकॉर्डिंग अपने आप को कंफर्टेबल फील करते हैं? ये सवाल, कुछ बुक होते हैं बिल्कुल स्टैंडर्ड बुक होते हैं, एनसीईआरटी है वो सेम, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हर व्यक्ति अपने तरीके से प्रिपरेशन करता है। आपको जो बेसिक, जो एक जिसको बोलते हैं कॉमन बुक होती है वो तो सबके लिए है। दूसरा, कुछ बुक्स ऐसी होती है जो आपको समझ में नहीं आएगी। मैं आपको बोल दूं कि आप डी डी बसु का इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जाके पढ़ो, आपको लैंग्वेज में बहुत दिक्कत आएगी अगर आप स्टार्टिंग में उसको पढ़ना शुरू करेंगे। तो ये जो चीज़ें हैं इसको ध्यान रखना है। दूसरा, यूपीएससी में हिंदी मीडियम का जो रिजल्ट है उसके पीछे कम होने के कई सारी वजह हैं, मैं आपको बताता हूँ, वजह भी बताता हूँ, जिसमें सबसे पहले कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा है। दूसरा, एक माइंडसेट बना दिया गया कि केवल इंग्लिश मीडियम वाले सेलेक्ट हो रहे हैं। तीसरा, स्ट्रेटजी रॉन्ग बनाई जाती है। चौथा, जो so called coaching institution, so called बड़े बड़े माफियाज बने हुए हैं, एक्चुअल में यूपीएससी और पीसीएस के बीच में उनको डिफरेंस समझ में नहीं आया कि पीसीएस का लेवल क्या है और यूपीएससी का क्या। यूपीएससी कंप्लीट एनालिसिस टाइप का पेपर है और पीसीएस एक फैक्चुअल एग्जामिनेशन है। दोनों के बीच में डिफरेंस आपको समझना पड़ेगा, एक प्रॉपर स्ट्रेटजी होनी चाहिए। दूसरा, याद रखिए, जैसे हम प्री में बात करें, अभी 5 जून 2022 को 2022 वाला प्री होने वाला है। रॉन्ग स्ट्रेटजी का क्या मतलब होता है? जैसे हमने सीसेट की तैयारी शुरू करी, सीसेट में सबसे बड़ा सवाल होता है, सर मुझे मैथ नहीं आता। आप 2017 से 2021 तक के पेपर सेलेक्ट कर लीजिए, मैथ के सवाल आप फाइंड आउट करिए 10 से 12, और वो 10 से 12 सवाल 10 12 15 20 होंगे मैक्सिमम, इससे ज़्यादा नहीं है। वो 10-20 सवाल किन चैप्टर से आए उन चैप्टर को फाइंड आउट कर लीजिए। दिमाग में अगर आप ये रखेंगे ना, अपने इनपुट ब्रेन में डाला कि मुझे मैथमेटिक्स नहीं आता, मुझे इंग्लिश नहीं आती, मुझे साइंस एंड टेक्नोलॉजी नहीं आती, मुझे इकोनॉमिक्स नहीं आती, ये नहीं आती तो ये आपकी प्रॉब्लम है। यूपीएससी का कोई इससे लेना देना नहीं है। एफर्ट्स करने पड़ेंगे, लड़ना पड़ेगा यहाँ हर चीज़ के लिए। आप जिस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं ये हलवा नहीं है। मैं कुछ वर्ड्स टफ यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन ये वर्ड्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद फिफ्थ पॉइंट मैंने मेंशन किया है, डू नॉट शोबाजी एंड हवाबाजी। भाई जब आप इसकी तैयारी कर रहे हैं, दुनिया को ढिंडोरा मत पीटो कि मैं आईएएस की तैयारी कर रहा हूँ, यूपीएससी एस्पिरेंट, फलाना एस्पिरेंट, ये एस्पिरेंट, इस तरह की चीज़ों की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप तैयारी कर रहे हो किसी को दिखाने के लिए नहीं कर रहे। आपका जब सिलेक्शन हो जाएगा सबको दिख जाएगा, नहीं होगा तो फिर वो गली में आपको रोक कर पूछेंगे भी कर ली यूपीएससी की तैयारी। तो बीइंग प्रैक्टिकल, बीइंग कॉन्फिडेंट और शोबाजी और हवाबाजी नहीं। चार स्टेटस लगा दिए यूपीएससी वालों के, दो एस्पिरेंट्स की फ़ोटो लगा दी, दो सिलेक्टेड कैंडिडेट की फोटोग्राफ लगा दी। मैं भी देखता हूँ कि कई बार टीना डाबी के चार स्टेटस लगा दिए, सृष्टि जैन देशमुख के चार स्टेटस लगा दिए। इनसे मिलेगा क्या, आउटकम क्या? मुझे आउटकम के बारे में कमेंट बताइए, कमेंट करके बताना कि इनका आउटकम क्या होता है। दुनिया को ढिंडोरा मत पीटिए। दूसरा, जब आप पढ़ते हैं, फॉर एग्जांपल मैं देखता हूँ कई बार यूपीएससी का एक लोगो लगा दिया, इसके अलावा हम देखते हैं कि यूपीएससी के जैसे सिलेक्टेड हम लाइब्रेरी गए, वहाँ पर एम लक्ष्मीकांत की फ़ोटोग्राफ लगाई और स्टेटस लगाया, फेसबुक पर दुनिया को ढिंडोरा पीटा कि हमने यूपीएससी की तैयारी करी। एक्चुअल में जब रिजल्ट आएगा पूरी दुनिया को पता चल जाएगा। ये सब चीज़ें करने की रिक्वायरमेंट नहीं, बिल्कुल साइलेंटली तैयारी करिए और अपने आप पर फोकस करिए, न कि दुनिया को दिखाने के लिए। छठा point, do not follow anyone blindly. देखो यहाँ पर आप दिल्ली के मुखर्जी नगर में जाओगे, दिल्ली के करोल बाग में जाओगे, जितने भी बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन फलाना तिमकाना है, ये यहाँ पर कभी इनको गुरु एक वर्ड जो कई बार इस्तेमाल होता है, गुरु वर्ड के लिए बहुत डिफरेंसेस है। ये बहुत कमर्शियल इंस्टीट्यूशन है, एक डेढ़ लाख से नीचे फीस नहीं है इनकी। और कभी भी मैं ये कहता हूँ आप सीख किसी से भी सकते हैं, एक पत्थर से भी सीख सकते हैं, बट कभी भी ब्लाइंडली फॉलो मत करें। मैं देखता हूँ कि जब हम पढ़ रहे हैं कि एक गुरु हमारा आदर्श हो गया, गुरु को गुरु एक एक अलग डेफिनेशन होती थी, लेकिन ये जो टीचर्स हैं या जो कमर्शियल इंस्टीट्यूशन है, इनमें कभी भी ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना। पहले दिन आप कोचिंग में जाओगे, सारी चीज़ हमारे नोट्स से आ जाएंगी और इससे बाहर पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं है। वो पहली लाइन ही मान लीजिए दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है। इसके अलावा आप सीखिए किसी से भी, बट कभी भी ब्लाइंडली फॉलो मत करिए, उतना पढ़िए जितना रिक्वायरमेंट है, अच्छा पढ़िए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिलेक्टेड और केवल यूपीएससी लेवल का मटेरियल पढ़िए, ऐसा नहीं कुछ भी मार्केट में गए, फोटोस्टेट ली, बुक नई नई कवर वाली आई है, उठाई और पढ़नी शुरू कर दी। अच्छा, टू द पॉइंट और एज पर यूपीएससी लेवल का होना चाहिए, केवल वही कंटेंट पढ़ें। दूसरा, डू नॉट, जो एट नंबर पॉइंट है, प्लीज़ अपना समय वेस्ट मत करिए किसी भी तरह की चीज़ों में। हम फ्री हुए छः घंटे का जीएसटी का लेक्चर देख रहे हैं, ये जो चीज़ें हैं जो हमारे सिलेबस से बिल्कुल बाहर है। छः घंटे जीएसटी का लेक्चर देखने की ज़रूरत नहीं है, आठ घंटे हम फार्म लॉ के बारे में पढ़ रहे हैं, क्या वो रिक्वायरमेंट है? अगर मान लेते हैं जीएसटी पर कोई क्वेश्चन आता है, जीएसटी की पीपीटी मैं आपको छः पेज प्रोवाइड करवा दूंगा, छः पेज में आपके पास बेसिक आइडिया होगा कि जीएसटी होता क्या है, ठीक। एडिटोरियल से आप कंसेप्ट क्लियर करेंगे, तो छः छः घंटे देने की रिक्वायरमेंट नहीं है, आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग डिवाइड करना पड़ेगा। इसके अलावा हमेशा याद रखिए, आपको जो सिलेबस के अंदर मेंशन है केवल उतना पढ़ेंगे, ब्रह्म ज्ञान हासिल करने की रिक्वायरमेंट नहीं है कि आप दुनिया के सबसे ज़्यादा ज्ञानी बन जाएंगे। यूपीएससी एक समुंदर है और इसमें अगर डुबकी लगाई तो डूब भी सकते हो, तैरना होगा और आपको लंबा चलना होगा। प्रीवियस ईयर पेपर को आपको सोल्व करना पड़ेगा, एनालिसिस करना पड़ेगा और ऑब्जर्व करना पड़ेगा कि यूपीएससी के दिमाग में आखिर चल क्या रहा था इस तरह के सवाल पूछने को लेकर। इसके अलावा आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी answer writing to the point. इसका मतलब है, मैं ये सारे वीडियो आएंगे अभी, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कैसे करनी है, न्यूज़पेपर कैसे पढ़ना, वो सारी चीज़ें। टू द पॉइंट का क्या मतलब है कि भाई जितना पूछा जाए उतना ही लिखेंगे, उनको भी ब्रह्म ज्ञान की आवश्यकता नहीं है। यानी कई बार हम देखते हैं कि जो चीज़ें पूछी नहीं गई, मैं अगर मैं आपको मान लूँ सवाल पूछूं कि जीएसटी कंपनसेशन से स्टेट के रेवेन्यूज़ पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, तो अब आप इसमें कहीं पर ये मेंशन नहीं कि जीएसटी के बारे में बताओ, मैंने 150 वर्ड में बताया, पूछा है कि जीएसटी और कंपनसेशन इन दो वर्ड में लिंक आप करके बताएंगे। तो इस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। ये टेन पॉइंट्स है जो मैंने इंडिकेट किए हैं और उम्मीद है अगर आप प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन करेंगे तो काफ़ी चीज़ें बदलेंगी। और दूसरा मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, मेरी बातों से आप एग्री और डिसएग्री होने का बिल्कुल हक रखते हैं, आप क्रिटिसिज्म करने का हक रखते हैं, नीचे कमेंट करके क्रिटिसिज्म करिए, करेक्ट करिए। और आपके मन में कोई सवाल हो, कोई कन्फ्यूजन हो, कोई डाउट हो, या तो कमेंट सेक्शन में करिए या फिर आप इंस्टाग्राम पे मुझे पर्सनली मैसेज करिए, वहाँ पर भी आपको कई सारे सवालों के जवाब मिलेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।